अस्सलाम वालेकुम क्लास नाइन। प्रीवियस लेक्चर में आपको एनर्जी और एनर्जी के टाइप्स को डिफ़ाइन कराया गया था, ठीक। आज के इस लेक्चर में थोड़ा रिवाइज़ करते हैं और इसके बाद काइनेटिक एनर्जी की डेरिवेशन करेंगे, सही। अब एनर्जी किसे कहते हैं? Whenever work is done on an object, जब कभी भी हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट वर्क करेगा तो it will gain energy, उसमें एनर्जी प्रोड्यूस होगी, ठीक। उसके अंदर कैपेसिटी आ जाएगी काम करने की। तो काम करने की जब कैपेसिटी हमारे पास किसी ऑब्जेक्ट में आ जाए then it means then that energy is produce, ठीक है। तो एनर्जी और वर्क हमारे पास सेम ही यूनिट्स हैं। एनर्जी की बात की जाए या फिर वर्क की बात की जाए, दोनों एक ही हैं, दोनों के यूनिट्स भी क्या होंगे, सेम होंगे। मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक। अब आज के लेक्चर में काइनेटिक एनर्जी और इसकी डेरिवेशन को डिस्कस करते हैं, सही। काइनेटिक एनर्जी क्या है? Work done by body in motion. जब भी कोई बॉडी मोशन में आ जाए it means that it change its position with respect to its surrounding. अपनी पोजीशन को चेंज करे अपने सराउंडिंग के हिसाब से तो उसे मोशन कहते हैं। और वर्क डन हो तो ऐसे एनर्जी को हम काइनेटिक एनर्जी कहेंगे, ठीक। अब आते हैं इसकी डेरिवेशन पर। डेरिवेशन स्टार्ट करेंगे, कंसिडर करेंगे एक बॉडी ऑफ मास एम, एक बॉडी है जिसका मास है एम और इसे प्लेस किया गया है हॉरिजॉन्टल सरफेस पे। एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है, ठीक, उसके ऊपर इस बॉडी को रखा गया है। इनिशियली रेस्ट पर है तो इनिशियल वेलोसिटी इस बॉडी की क्या होगी, ज़ीरो। अब फोर्स अप्लाई किया गया है एफ, एक फोर्स है जिसका एफ दिया गया है, अमाउंट यहाँ पे मेंशन नहीं है, एफ से डिफाइन किया है। Is applied on it then it covers a distance. जैसे ही मैंने उस पर फोर्स अप्लाई किया उसने कुछ फासला तय किया, डिस्टेंस तय किया एस, और उसकी फाइनल वेलोसिटी क्या बन गई, वी। वी एफ किसके बराबर होगा, वी के बराबर होगा। और work done is covering the displacement S. Work done किसे कहते हैं, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट हमारे पास जब तय करेगा तो हमारे पास वर्क डन है, ठीक। ये पार्ट वन है लेक्चर का। पार्ट टू के अंदर हम इसकी डेरिवेशन को फर्दर कंटिन्यू करते हैं।